ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस टॉपिक में हम देखने वाले हैं कि डिसीजन ट्रीज क्या होते हैं और इनको कैसे coding में लाया, लाया जा सकता है इनसाइड scikit-learn लाइब्रेरी और Python को यूज़ करते हुए। और अगर हम decision tree की बात करें तो इसमें दो किस्म के एल्गोरिथम होते हैं, एक रिग्रेसर के और एक क्लासीफायर के। तो पहले हम रिग्रेशन के ऊपर बात करेंगे कि decision tree रिग्रेशन किस तरीके से काम करती है। और आज हम जो डेटा सेट है वो थोड़ा सा बड़े वाला यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है डायमंड्स का डेटा। ऑब्वियसली इस पे थोड़ा सा टाइम अक्सर औकात ज़्यादा लगता है डिफरेंट किस्म की चीज़ों के अंदर, और मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप साथ साथ coding करते जाएं तो that would be nice, क्योंकि आप सीखेंगे भी कुछ चीज़ें। अगर आप नहीं करना चाहते it's up to you, you can learn with me. तो मैं स्टार्ट करता हूँ सबसे पहले इंपोर्ट लाइब्रेरीज करके। अगर यहाँ पे टाइपिंग चल जाए, इंपोर्ट, इंपोर्ट लाइब्रेरीज। और by the way decision tree की पूरी थ्योरी जो है वो लेक्चर जो हमने इससे पिछला है उसके अंदर सारी बता दी है, तो आप वहां से देख सकते हैं। नमपाई, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न और इसके बाद from S K learn dot S K learn के अंदर हम ट्री के अंदर जाएंगे तो हमारे पास decision tree पड़ा हुआ है, ठीक है। और हमने करना है इंपोर्ट decision tree regressor. मैं क्लासिफायर को करने के बाद ट्री रिग्रेसर को इंपोर्ट कर लेता हूं, ठीक है। अब ये इंपोर्ट करने के बाद हमारे पास दूसरा काम होता है डेटा सेट को लोड करना। तो मैं यहां से अब डेटा सेट को लोड करता हूं, जैसे मैंने आपको पहले बताया इंपोर्ट डेटा सेट। यहां पे हम करेंगे जी df is equal to S N S dot load data set, tips की बजाय, क्योंकि वो रोजाना से मैं टिप्स कर रहा हूं तो गिटहब कोपायलट ने बाकायदा बोल दिया कि टिप्स ही कर लो। आज हम डायमंड्स का डेटा सेट करेंगे, डायमंड्स, यस। तो ये मेरे पास डायमंड्स का डेटा सेट फेच हो गया। आपको पता है ये डेटा सेट की खसूसियत डी एफ डॉट इन्फो अगर मैं करूं तो ये आपको पता है कि इस तरीके से डायमंड्स का डेटा सेट जो है हमारे पास आ जाता है कि हमारे पास 53,000 समथिंग जो हमारे पास रोज हैं, फिर कॉलम्स हमारे पास जो हैं वो तकरीबन 10 हैं, and so on and so forth हमारे पास ये डेटा सेट मौजूद है, ठीक है। अब इतना सा तो आपको पता है कि सुकून से हम डेटा सेट जो है उसे लोड कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, फीचर्स और टारगेट सेलेक्ट कर लेने हैं, यानी कि select features and targets, targets या labels. X is equal to करके हमने डायमंड्स के डेटा सेट के अंदर जो चीजें सेलेक्ट करनी है वो हमने सेपरेट कर लेनी है और जो हमने नीचे चीजें रखनी है वो सेपरेट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट करूंगा बजाय ड्रॉप करने के, डीएफ के अंदर डबल ब्रैकेट, ब्रैकेट लगा के, अ, carat, cut, colour and clarity में चार चीजें रखूंगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे रखता हूँ कैरेट, कट।
Colour and clarity, C L A R I T Y, clarity. ये जो लास्ट वाली तीन है ना, इसको नहीं मैं रख रहा अभी फिलहाल, just to minimise the dimension of the data, क्योंकि हमारे पास क्लास के अंदर अगर हम देखें तो डेटा सेट अगर स्मॉल हो तो वो ज़रा ज़्यादा स्पीडी काम कर लेता है। जारी बात है रिग्रेशन की प्रॉब्लम है तो हमारे पास वाई पे क्या आएगा, price. Price is a numeric value. Numeric value का म-, फायदा ये होता है कि हमारे पास रिग्रेशन का जो टास्क है वो हो जाता है। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर होगी होगी आपको बात। ये हमने एक्स और वाई के अंदर कर लिया। अब हमने क्या करना है, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट नहीं मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया था स्टार्ट के अंदर, तो जैसे मैंने बताया आपको फ्रॉम एस के लर्न हम क्या करने वाले हैं, S K learn dot model selection train test split, ये हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। ये जरूर करते रहे करें क्योंकि सारी बात है वैल्यूएशन करनी होती है हमने। तो यहाँ पे हम पहले तो डेटा को स्प्लिट कर लेते हैं हमारे पास ट्रेन और टेस्ट के अंदर डेटा को, राइट। ट्रेन और टेस्ट के अगर अंदर अगर हमने इसको स्प्लिट करना है तो हमारे पास कौन सी चीज आएगी जनाब, बेसिकली हम इसको split the data set into train and test data with 80% of the train size। ये मैंने चीज लिखी यहाँ पे, तो ऑटोमेटिकली ये मेरे पास ये वाला कोड आ गया। मैं इस वजह से कोड को पहले से एक्सप्लेन कर लेता हूँ, राइट। अब अगली बात करते हैं। ये मैंने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट यहाँ पे चला लिया। अब हम क्या करते हैं, हम क्रिएट करते हैं मॉडल को, क्रिएट द मॉडल। जो मेरे से एक दो हाथ आगे जा रहे हैं, मैं किसी, अ, चीज़ों के तहत कुछ अल-, चीज़ें मिस करता हूँ ताकि वो एरर आए और फिर हम उसको सीखें कैसे करना है। ठीक है, I know कि आप ठीक कह रहे हैं कि ये भी करना है वो भी करना है, I know that, stay with me, समझ आ जाएगी। मैं वो स्टेप मिस नहीं करता होता। वो टीचिंग का एक मेथड होता है कि जानबूझ के लोगों के सामने गलती करो, वो समझते हैं अच्छा इससे हो सकती है तो हमसे भी हो सकती है। सो दे नो कि कैसे इसको सेट करना है, so don't worry about it. तो मैं यहाँ पे decision tree regressor को ट्रेन करता हूँ और साथ ही फिट भी लगा सकता हूँ, लेकिन मैं बे-, बेसिकली ये होता है कि पहले आप मॉडल को ट्रेन, अ, क्रिएट कर लें, क्रिएट करने के बाद आप मॉडल को फिट या ट्रेन करें, ट्रेन द मॉडल। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, model dot fit X train और वाई ट्रेन पे। ठीक है जी, यहाँ पे ये चीज क्लियर होगी कि किस तरीके से हमारे पास जो डेटा आता है उसको एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन पे करते हैं। इसको रन करें, आपको लगता है यहाँ पे कोई एरर आएगी? चलो देखते हैं भाई। बूम, क्या एरर हो सकती है?
वो कहता है could not convert string to float. तो ये कौन सी एरर होती है? ये बिगिनर्स के लिए तो बहुत बड़ी एरर है, लेकिन जो एडवांस लेवल पे दे नो कि यहाँ पे कुछ चेंज होने वाला है। What is needed to be changed is to encode the data. Encode the data. ठीक है, encode x, encode x using label encoder. कैसे करेंगे जनाब? मैंने सिर्फ वो लिखा, ये मेरे सामने सारा कुछ आ गया, मैं कुछ नहीं कर रहा, गिटहब कोपायलट सब कुछ कर रही है, and I am just you know moving my cursor. लो जनाब, ठीक है, that's the beauty of GitHub Copilot कि आपने एक्सप्लेन कर दें कोड को, कोडियम और, अ, कोपायलट खुद से फिर सारा कुछ ग्रैब कर लेती हैं। जैसे ये मैंने पूरी बड़ी लाइन लिखी, उसने कोड लिख दिया। इसका मतलब ये कि इंग्लिश आनी चाहिए आपको, कोड जिंदाबाद, वो खुद ही दे देंगे। होपफुली अब ये काम करना चाहिए इसको। मैं इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास इनकोडिंग होगी होगी, इसको रन करता हूँ एंड मॉडल इज ट्रेंड। ठीक है, इनकोडिंग का इशू था वो मैंने कर दी ऊपर, और मैंने लेबल इनकोडिंग की है, L E label encoder use करके तीनों के तीनों को सेपरेट कर दिया। Okay, now what we have to do, create हो गया मॉडल। अब हमने क्या करना है, मॉडल का स्कोर चेक करना है, to evaluate the model. Now we will evaluate the model. कैसे करेंगे? सिंपली आप मॉडल डॉट स्कोर चेक कर लें, और इसको एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट पे भी कर सकते हैं, ट्रेन पे भी कर सकते हैं, और आप दोनों स्कोर भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखूं ट्रेन अंडरस्कोर स्कोर, तो यहाँ पे आपका ट्रेन का स्कोर आ गया, फिर टेस्ट का स्कोर आएगा ऐसे ही, ठीक है। और आगे चलते हैं, प्रिंट, हमारे पास ये सारी चीजें आ जाती हैं। अच्छा, जो मैंने बात की थी कि इनकोडिंग के बगैर यूज कर सकते हैं, that is for ensemble methods. उनके अंदर कुछ टेक्निक्स होती हैं, वो यूटिलाइज करने के बाद आप इनकोडिंग के बगैर यूज कर सकते हैं पूरे के पूरे क्राइटेरिया को। अच्छा जी, प्रिंट हम यहाँ पे करते हैं, अ, टेस्ट स्कोर और ट्रेन स्कोर, इन दोनों को प्रिंट करते हैं सिंपली। तो ये मेरे पास टेस्ट स्कोर और ट्रेन का स्कोर आ गया। अब इन दोनों में क्या फर्क है, दैट इज योर असाइनमेंट। आप यहाँ पे लिख लें कि हम यहाँ पे जो एक्यूरेसी स्कोर चेक करते हैं या मॉडल का स्कोर चेक करते हैं, ट्रेनिंग का और टेस्टिंग का, इन दोनों में चीजों में फर्क क्या है, ठीक है। ये जो कोड है आपने इसको चेक करना है, मैं इसके आगे लिख देता हूँ अबव इज योर असाइनमेंट, क्योंकि ये नोटबुक मैं आपको सेंड कर दूंगा, to check the difference between training and testing scores.
Okay, now the next part, हमने ये कर लिया, ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग स्कोर हमारे पास आ गया। अब हम आगे क्या करने वाले हैं, हम आगे अब बेसिकली ये आपके पास रिग्रेशन का मॉडल ट्रेन हो चुका है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसका जो रिग्रेशन के बाकी स्कोर्स हैं वो भी आप चेक कर सकते हैं, कौन-कौन से रिग्रेशन के स्कोर्स होते हैं, एवेल्यूएशन मैट्रिक्स कौन-कौन से होते हैं, वो सारे आप चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करने हैं, आप वाई प्रेडिक्ट यहाँ पे बना सकते हैं। मॉडल डॉट फिट करने के बाद अब यहाँ पे अगर मैं एक और नया मॉडल बनाऊं, मतलब यहाँ पे मैं लिखूं y underscore okay okay calculate the evaluation matrix in mm, above mentioned D C D T regressor model. तो उसके लिए कौन-कौन से हमारे पास आएंगे जी मैट्रिक्स, ये आपके सामने आगे एस के लर्न है और इसके अंदर हमने मैट्रिक्स को देखा, mean absolute error, mean squared error and R square score, ये तीन मैंने लिखे हैं। अब इसको कैसे फाइंड आउट करना है, यू नो बेटर कि आप वाई प्रेडिक्ट को यहाँ पे लिख देते हैं और उसके तरीके से आप इनको मेंशन कर सकते हैं। आप में से कोई कोड बताना चाहेगा मुझे चैट के अंदर, इससे मुझे भी समझ आ जाएगी कि आप, आपको कुछ याद है या आपको कुछ समझ है कि किस तरीके से हमने वैल्यूएशन मैट्रिक्स को चेक किया था। ये मेरे पास यहाँ पे अगर सिंपल लीनियर रिग्रेशन में मैं वापस जाऊँ तो यहाँ पे भी हमने एवेल्यूएशन मैट्रिक्स को चेक किया था। Multi logistic cross validation K N N, अगर आप कोड सेंड कर देंगे तो इजी हो जाएगा आपके लिए भी। समथिंग लाइक दिस, ये मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ, इस तरीके से होता है। वाई प्रेडिक्ट करके वाई टेस्ट और वाई प्रेडिक्ट का आप स्कोर चेक कर लेते हैं, mean squared error, root mean squared error, so on and so forth, ठीक है। यहाँ पे हमने तीन मैट्रिक्स चेक करने, मैंने आपको तीनों बताए हैं। यहाँ पे एक मेरे पास कोड आया, I will see if it works. मुझे नहीं लगता कि मैं यहाँ से कॉपी कर सकता हूँ इसे, बट लेट्स सी, नहीं कर सकता। सो ये बताया गया y predict is equal to model dot predict x test, तो ये हमारे पास वाई प्रेडिक्ट आ जाता है। तो अगर हम यहाँ पे mean squared error check, mean absolute error क्या चेक करना चाहते हैं तो हमारे पास वाई टेस्ट और वाई प्रेडिक्ट को हम चेक करेंगे। मीन स्क्वेयर्ड एरर ऐसे आ जाएगी, रूट मीन स्क्वेयर्ड एरर ऐसे आएगी कि हम नमपाई के थ्रू उसका रूट स्क्वायर ले लेंगे, स्क्वायर रूट। सेम वही चीजें जो हमने पहले चेक की थी, ठीक है। तो ये वैल्यूएशन मैट्रिक्स इसके इस तरीके से आ जाएंगे, सही है जी। ये हमारे पास है। अगर आर स्क्वायर भी लेना है तो वो आर स्क्वायर स्कोर भी यहाँ पे आना चाहिए। प्रिंट।
R square score and it's there. तो ये एफ स्ट्रिंग के मेथड के साथ आ रहा है। एफ स्ट्रिंग का मेथड क्या होता है आपको पहले बताया गया था। इफ यू डोंट नो कि एफ स्ट्रिंग का मेथड क्या है तो प्लीज इसे देख लीजिएगा। तो बेसिकली ये हमारे पास कुछ इस तरीके से कोड आ रहा है। ये मैं आपको भेज रहा हूँ यहाँ पे चैट में, तो अगर आपके पास ये काम नहीं किया कोई दूसरा कोड तो दिस कैन वर्क। ओके, हमारे पास ये आ गया। क्लासिफिकेशन कैसे होगी अब? ये तो हो गया रिग्रेशन। क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे हम? उसके लिए हम अगेन इंपोर्ट लाइब्रेरीज। तो मैं क्या करता हूं, मैं यहां से इन्हें इंपोर्ट करता हूं सभी को, यहां पे पेस्ट किया। हम यहां पे decision tree regressor की बजाय ट्री क्लासिफायर ले आएंगे, राइट। ये आपने किया हुआ ना पहले, ये आ गया, ओके हो गया जी। अब इसके बाद जो अगला काम था हमने किया, हमने डेटा को इंपोर्ट किया था और बाद में डेटा से हमने चीजें जो हैं सेपरेट की थी। डीएफ हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है, मैं एक्स और वाई में चेंज करने वाला हूं सिर्फ कि एक्स क्या है और वाई क्या है। एक्स और वाई में चेंज करने के लिए बेसिकली आप यहाँ पे, यहाँ पे बेसिकली इंपोर्ट डेटा नहीं, यहाँ पे मैं कहता हूँ स्प्लिट डेटा सेट, क्योंकि इंपोर्ट हमने ऊपर कर लिया। स्प्लिट डेटा सेट किसमें, एक्स में इज इक्वल टू। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, डीएफ के अंदर हम बेसिकली डॉट ड्रॉप लगाएंगे और ड्रॉप लगाने के बाद हम जो चीज हमने रिमूव करनी है इसमें से वो कट को रिमूव कर देते हैं या क्लैरिटी को कर देते हैं। तो हम यहाँ पे अब कौन सी चीज जो है वो लेके आ रहे हैं, क्लासिफ के क्लासिफायर हम लेके आ रहे हैं ना, तो हमने कट या कोई भी और जो क्लासिफिकेशन का एल्गोरिथम है उसे रिमूव कर देना है। Y is equal to cut. समझ आ रही है इस बात की कि ये हमने क्यों किया है? क्योंकि कट जो है वो एक क्लासिफायर है। नहीं समझ आई तो यहाँ पे अगर हम डीएफ को डीएफ डॉट हेड करें तो आपको समझ आ जाएगी कि ये डेटा सेट है हमारे पास और ये हमारे पास कट को हम यहाँ पे प्रिडिक्ट करने वाले हैं। पहले प्राइस को किया था तो हमारे पास न्यूमेरिक थी, अब हम कट को करने वाले हैं फॉर क्लासिफिकेशन। तो अब अगर हमारे पास ट्रेन टेस्ट स्प्लिट यहाँ पे लगाते हैं, train test split the data by 80 ratio 20, let's see, ये आपके पास आ गया जी। इसके बाद अगला काम क्या है आपको पता है, हमने क्रिएट करना है मॉडल को। क्रिएट करने के बाद हमने क्या करना है, मॉडल को हमने ट्रेन करना है। ट्रेन वैसे ही एक्स और वाई पे हो गया। ट्रेन करने के बाद अगला काम क्या है, हमने इसके एक्यूरेसी के पैरामीटर चेक करने हैं, एवेल्युएट द मॉडल। तो उसके लिए हम मॉडल डॉट स्कोर भी ले लेंगे। ट्रेन स्कोर आ गया, टेस्ट स्कोर आ गया, एफ ट्रेन स्कोर आ गया, एफ टेस्ट स्कोर आ गया। मेरे ख्याल से ये काम करने चाहिए। इफ सम, सम एरर्स कम्स तो आई कैन सी, मुझे नहीं पता ये काम करते हैं कि नहीं करते, बट वी विल सी। तो यहाँ पे हमारे पास इसको रन करते हैं और एरर हमारे पास अगेन वही आ रही होगी, convert the string to float. तो हमने क्या करना है, अगेन इसको लेबल इनकोड करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहां से कहाँ गया हमारा मॉडल, कहाँ गया, एक्स को हम यहां पे लेबल इनकोडिंग करेंगे, ऐसे ही है। कट, कलर और क्लैरिटी, इसके अलावा कोई और चीज है एक्स में जो लेबल इनकोड होने वाली है? कट, कलर और क्लैरिटी, ये दो चीजें थी, कलर और क्लैरिटी हमारे पास। कट जो है वो हमने वैसे ही ले लिया है वाई में, तो इस वजह से यहाँ पे है ही नहीं है वो, सही है। तो हमने वो रिमूव कर दिया, कर दिया भाई मैंने रिमूव। उसामा भाई कहते कट इसमें रिमूव है, भाई कर दिया मैंने। तो ये मेरे पास ट्रेन और टेस्ट स्कोर आ गया अगेन। अगर मैंने एवेल्युएशन मैट्रिक्स और लेने हैं दूसरे, for example evaluate the accuracy score, precision score, recall score, F1 score and confusion matrix. तो ये लगाने के बाद अगर मैं कुछ इस तरीके से करूं तो ये मेरे पास कोड ऑटोमेटिकली ये देगा जरूर, ना दे तो कोई मसला नहीं है, अगर दे तो अच्छी बात है। ये देखें जी, ये ब्यूटी है इसकी गिटहब को पायलट की, कोडियम की, जो भी चीज़ें यहाँ पे आई हुई हैं। तो कंफ्यूजन मैट्रिक्स नहीं ये दे रहा, लेट्स सी क्यों नहीं दे रहा। अच्छा फिर पीछे चल पड़ा है। तो बाय द वे ये वाले मैं इस पे यहाँ पे जल्दी जल्दी इसको करता हूँ। ये मेरे पास ट्रेन टेस्ट एक्यूरेसी स्कोर आ गए हैं, print precision score, precision score, Y test, Y predict यहाँ पे ऐसे आ रहा है। तो ये क्या मसला है, we will see that. Okay, Y test accuracy Y predict, क्या मसला है जी? Target is multi class but average binary, please choose another average setting one micro macro print score precision score, precision score यहाँ पे।
Micro, how it should work. Recall score की भी यही मसला आ रहा है, प्लीज चूज माइक्रो। तो मैं इसको भी ऐसे कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। सेम इशू इज हियर, क्योंकि ये मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है, that is why we have to write down these things. It should work now. Yes, तो ये हमारे पास कुछ एक्यूरेसी स्कोर और बाकी पैरामीटर्स इसके आ गए। ओके, अब हमने इसको प्लॉट करना है ट्री को, decision tree को हम प्लॉट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, plot the trained decision tree model. उसके लिए बेसिकली हम क्या करते हैं, from sklearn dot tree import plot tree भी कर सकते हैं या इंपोर्ट हम सिंपली ट्री भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हम इसको रन करें तो hopefully it should work and it may take a little bit of time, क्योंकि जब मैंने लास्ट टाइम इसे ट्राई किया था इट टुक मोर टाइम, इस दफ़ा कम ले तो अच्छी बात है। मीन वाइल आपको इसकी वैल्यू मैं पढ़ा देता हूँ जो ये चीज़ प्लॉट करने वाला है कैलकुलेट करके। चलो एक दफ़ा आ ही जाए। मैंने इसी वजह से ना एक जगह पे प्लॉट करके रखा हुआ है, so I can show you that meanwhile. ठीक है जी, this is how it looks after plotting. आप इंपोर्ट इसको प्लॉट ट्री के साथ भी कर सकते हैं या ट्री डॉट प्लॉट ट्री भी कर सकते हैं। दैट इज अगर आप इंपोर्ट करते हैं ये वाली library like this from scikit-learn import tree अगर आप करते हैं तो आपका decision tree कुछ ऐसे बनता है जिसके अंदर नंबर ऑफ सैंपल्स हैं, कि जिनी इंडेक्स आ गया आपके पास, वैल्यूज आ गई और so and and so forth. आप चाहें तो यहाँ पे वो सारी पैरामीटर्स ड्रॉ कर सकते हैं जो आपके मॉडल के हैं। अगर आप चाहें तो सिंपली इस तरीके से भी ड्रॉ कर सकते हैं। देन आपके पास इसको ड्रॉ करने का एक और तरीकाकार होता है जिसके थ्रू आप इसको ड्रॉ करके further more tree plot tree के बाद आप अपने फीचर के नेम बता सकते हैं, फिल ट्रू कर सकते हैं, फिर इसको सेव भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो आपके पास प्रॉपर एक तरीके से decision tree की एक पीएनजी फाइल सेव हो जाती है which you can show in your algorithm जब आप इसको अपलोड करते हैं। So it should look like this, ठीक है। ये आयरस के डेटा सेट पे काम हुआ पड़ा है ताकि उस पर स्पीड से चलता है, और इसी वजह से मैं बड़े डेटा सेट को एग्जांपल में नहीं लेके आता। वहाँ पे एक मिनट दो मिनट हो चुके हैं, स्टिल इट्स रनिंग। यहाँ पे ये फौरन फौरन चल पड़ा था। सो इस तरीके से आप इसको फिल भी कर सकते हैं and it it will look like this based on each class, ठीक है। So this is how you can make the decision tree classifiers. अब आगे इसके बाद आपके पास graphviz, यानी कि आप graphviz की फाइल के अंदर इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, डॉट फाइल उसे बोलते हैं। उससे क्या होता है, आपका ग्राफ हाई रेजोल्यूशन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। उसके लिए आपको लाइब्रेरी चाहिए होती है graphviz की। ये मैं कोड आपको भेज दूंगा, डोंट वरी। और आप, लेकिन आप अगर की टर्म्स भी लिख लें तो कोड आपको वैसे भी नेट से मिल जाना है। एक्सपोर्ट graphviz, उसके अंदर जाके हम इसको ड्रा कर लेते हैं और ये सारी की सारी लाइब्रेरी जो है हमारे पास इस तरीके से सेव हो जाती है, ठीक है। और बाद में इसे ओपन करना पड़ता है डॉट फाइल को। कैसे ओपन करना पड़ता है, आपको एक एक्सटेंशन लोड करना पड़ती है graphviz की, उससे आपका decision tree जो है वो इंपोर्ट हो जाता है और ओपन हो जाता है। मेरे पास it's still running on the other side, अब रन हो गया, होपफुली एक ग्राफ दे देगा मुझे। ओहो, अब आपको मैं दिखाता हूँ ग्राफ। लो जी, तो ये डायमंड्स के डेटा सेट पे कुछ इस तरीके से बना है। रीजन क्या है आपको भी पता है, चौवन हजार रोज और इतने ज्यादा डायमेंशन, जितनी ज्यादा डायमेंशन है वहां से। तो ये जो नोड है ये हमारे पास रूट नोड है, फिर आगे जाते रहे जी हमारे चाइल्ड नोड इस पेरेंट के, and so on and so forth. अब ये चेक करें, ये इसकी वैल्यूज हैं सारी जो ग्राफ की आई हैं मेरे पास, सही है, क्योंकि चौवन हजार रोज हैं तो इस तरीके से ये सारी कैलकुलेशन करने के बाद इसने ये इस ग्राफ को प्लॉट किया है, ठीक है। आप इसको सेव कर सकते हैं graphviz में। graphviz में सेव करने के बाद अगर आप यहाँ पे एक्सटेंशन में जाएं तो graphviz के नाम से है या डॉट प्लॉट के नाम से, समथिंग लाइक दैट।
Yes, graphviz interactive preview. तो ये डॉट फाइल को प्रीव्यू करने के लिए ये वाली इंटरैक्टिव एक्सटेंशन है, आप इसे इंस्टॉल करेंगे, आप graphviz की फाइल के अंदर इसे सेव करेंगे और फिर आप वहां पे जाके इसे इंपोर्ट करके रन करेंगे। मेरे पास एक graphviz की शायद फाइल पड़ी हुई है, so I can show you कि ये किस तरीके से डॉट प्लॉट को शो करते हैं इसी चीज़ के अंदर। जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर लूँ ताकि जो दूसरी जगह पे मेरे पास वो फाइल पड़ी है वो यहाँ पे आ जाए। Give me one second. GitHub decision tree dot file, yes, and it's here, yes, this one. तो ये मेरे पास डॉट फाइल है एक डॉट फाइल, ठीक है। अब इसको अगर डॉट फाइल को मैं यहाँ पे क्लिक करूं तो ये इस तरीके से मेरे पास प्लॉट आ जाएगा डॉट फाइल का। सही हो गया। तो अगर बड़ा प्लॉट होगा वो भी शो हो जाएगा हाई रेजोल्यूशन के साथ। I can zoom in, I can save it, और मैं इसमें बहुत ज्यादा काम कर सकता हूँ। अगर आपने इस तरीके से नहीं ओपन करना तो होपफुली प्रोग्राम नॉट फाउंड, तो यहाँ पे भी आप इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे प्रोग्राम होता है जिसके थ्रू आप इसको प्रिंट करते हैं। Why isn't showing here? फिर बाद में यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सो इसको मैं यहाँ पे बंद करता हूँ अभी। And then there is another link जिसके थ्रू आप डॉट फाइल को, बड़े वाली डॉट फाइल को ओपन कर सकते हैं। Let me see that one. और वो प्रोग्राम ऐसा है कि आपने सिर्फ उसको ओपन करना है और वहां पे अपना graphviz का कोड लिखना है डॉट फाइल का, और वो उसे प्रिंट करके आपको दे देगा कि ये लो पकड़ो जी, डॉट फाइल आपकी ऐसे दिखेगी। I will show you now. इसको बोलते हैं graphviz online and it looks like this. Graphviz online के नाम से ये एक, अ, सॉफ्टवेयर है। आप इस साइड पे कोड लिखेंगे और यहाँ पे उसका graphviz की विजुअलाइजेशन आ जाएगी। मैं अभी डॉट फाइल अपनी उठा के यहाँ पे लिखता हूँ, होपफुली इट शुड वर्क। पिछली दफा काम कर गई थी, पैड़ी ना लगे, बाकी खैर है। यस, इट्स वर्किंग। तो मैंने डॉट फाइल को यहाँ पे रखा है, आप देखें सिर्फ कोड है आपका डॉट फाइल के अंदर, ठीक है, और ये इसको हम प्रिंट कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसका मतलब ये है कि जितना मर्जी बड़ा कोड हो, you can actually show that here. सही है जी, समझ आ गई है। अब एक और काम करने की ट्राई करते हैं। मैं इस डॉट फाइल को एक्सपोर्ट करने की कोशिश करता हूं जो मेरे पास यहाँ पे है इस मॉडल की। लेट मी सी अगर ये मेरे पास यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाती है इस जगह पे, ये वाली फाइल जो बड़े वाली है, अगर ये एक्सपोर्ट होती है तो हम इसे ओपन करने की कोशिश करते हैं यहाँ पे।
हमने यहाँ पे इंपोर्ट ट्री करना है। Tree, it should work now. Let's see, class name fn cn, let's see, decision tree dot dot tree one dot, कहाँ पे एरर है? फीचर नेम एफ एन, हमने यहाँ पे लिखा हुआ था अपने पास, सिंपली सीधा सीधा चला गया था। Okay, so now we have to define the feature name and the class name. Feature name is equal to x के कॉलम्स और class name is equal to classes. Let's see अगर ये अब काम करता है। यस, ये वाली फाइल बनी है और इसका प्रीव्यू रेंडर हो रहा है। Maybe change the setting, log timed out, इसने मसला ही करना है। तो मैं यहाँ से डॉट फाइल को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ, वो भी हैंग कर रही है, ऑनलाइन भी हैंग कर रही है। प्रीव्यू एक्सटेंशन, मैकबुक दी भी मत बज गई। ये दरख्त ऐसा बन गया आसमान फाड़ रहा है, वो ज्यादा बड़ा बन गया ना दरख्त डायमंड्स के डेटा सेट पे। तो हम इसके हाइपर पैरामीटर ट्यून भी कर सकते हैं लेटर ऑन। बोर्ड का <laughs> इमरान भाई कहते हैं बोर्ड का बन गया, <laughs> सही हो गया। बाय द वे इस तरीके से आपको ये, अ, जो है ना, नहीं एम वन है, एम वन अल्ट्रा है, प्रो अल्ट्रा, ठीक है। तो ये जो कोड है मैं आपको सेंड कर दूंगा। यहाँ पे मैं रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ।